ओके welcome back. तो मुझे पता है कि वीडियोस काफ़ी समय बाद आ रही हैं, वीडियो में डिले हो रहा है, कंटिन्यू वीडियो अपलोड नहीं हो रही है, बट मैं आपके लिए किसी चीज़ पर काम कर रहा हूँ। एक कोर्स आने वाला है नया फंडामेंटल का, जो कि फ्री में रहेगा यूट्यूब पे, तो बने रहें चैनल के साथ में। उस कोर्स के अंदर आपको फंडामेंटल के बारे में बेसिक से लेके एडवांस तक सारी चीज़ें पढ़ाई जाएंगी। वो कोर्स भी बहुत जल्दी यूट्यूब पर आएगा, इंडियन मार्केट पर भी कोर्स आएगा स्मार्ट मनी का। तो धीरे धीरे ये सारी चीज़ें अब रेगुलर चलती रहेंगी, ठीक है। तो आज का अपना जो टॉपिक है वो है Reactionary Block के बारे में। मेरे यूट्यूब चैनल पे breaker block, mitigation block, reclaim block, propulsion block, इसके अलावा वैक्यूम ब्लॉक, ये सारे ब्लॉक पहले से अपलोड है। अगर आपकी आपने ये ब्लॉक नहीं देखे, जो प्रीवियस जो ब्लॉक है उनको नहीं देखा है, तो आप देख सकते हो। ये सारी चीज़ें फ्री में है आपके लिए, आप देख लो। मेरे चैनल को किसी और चैनल से कंपेयर करोगे आपको पता चल जाएगा कि यहाँ पे कितनी सारी चीज़ें फ्री में पड़ी हुई है, जो कि लोग पेड कोर्स में सेल करते हैं। चलिए स्टार्ट करते हैं। जो मेरी सीरीज़ थी, सबसे पहले मैं आपको जो अपनी पिछली सीरीज़ थी जिसके अंदर अपन ने विड्रॉल लिया था, जो पिछली वीडियो थी उसके अंदर अपन ने फंडेड अकाउंट का विड्रॉल लिया था, वो विड्रॉल भी नहीं मिला अपने को, तो कोई बात नहीं, चलता रहता है। बाकी वो सीरीज़ मैंने बंद कर दी। क्यों बंद कर दी है? क्योंकि उस पर व्यूज़ नहीं आ रहे थे। मैंने लाइव ट्रेड करके बताया, बारह तेरह दिन अकाउंट को ग्रो करके बताया फिफ्टी के को, वो वीडियोज़ भी आप देख लेना, ठीक है। चलिए अभी अपन वापस ज़्यादा बातें हो गई, वीडियोज़ पर आते हैं। चलिए Reactionary Block के बारे में बात करते हैं। जब आप trade करते हो जब आप trade करते हो तो पीओआई के अंदर आता है। कुछ लोग क्या करते हैं, डायरेक्ट बाय कर लेते हैं। तो मैं यहाँ पे आपको ड्रॉ करके समझाता हूँ। देखो, हाई बना, लो बना, हाई राई बना। पहले ड्राइंग बोर्ड पे चीज़ों को समझेंगे, उसके बाद में चार्ट पे जाके कुछ एग्जांपल वगैरह भी देखेंगे। तो यहाँ पे देखो, जैसे ये बीओएस हो गया, क्या हो गया, ब्रेक ऑफ स्ट्रक्चर बीओएस। यहाँ पे मैं लिख भी देता हूँ, ये हो गया अपना बीओएस। अब बीओएस होने के बाद में आप लास्ट अपोजिट कैंडल ड्रॉ करते हो, जिसको आप पीओआई बोलते हैं, order block बोलते हैं। जैसे मैंने यहाँ पे order block ले लिया। order block कौन से टाइम फ्रेम पे, ये हायर टाइम फ्रेम पे। हायर टाइम फ्रेम मतलब हो सकता है टू आवर्स, फोर आवर्स, जो भी आप टाइम फ्रेम यूज करते हो। आप टू आवर्स यूज करो, फॉरेक्स मार्केट है, टू आवर्स यूज करो। अब टू आवर्स के ऊपर आपने स्ट्रक्चर देखा, आपने ओबी ड्रॉ कर लिया, पीओआई ड्रॉ कर ली हायर टाइम फ्रेम की, इसके अंदर आता है तो क्या करते हो आप, आप Confirmation लेते हो, डायरेक्ट बाय करते हो। कुछ लोग यहाँ पे करते हैं डायरेक्ट बाय करते हैं, कुछ लोग क्या करते हैं CHOCH वगैरह देखकर फिर बाय करते हैं order block के अंदर। पीओआई के अंदर आया, order block बना के वो बाय करते हैं, ऐसे ही करते हैं। कुछ लोग कैंडलस्टिक पैटर्न देखते हैं, तो सबका अलग अलग अपना तरीका होता है। बट यहाँ पे आपको मैं एक सिंपल वे सिंपल वे बताऊंगा जिसमें आप trade कर सकते हो बिना किसी परेशानी के। ओके, अब ये CHOCH वगैरह देखते हैं, इसमें क्या होता है, ट्रेड दूर मिलती है। जैसे आप ये सोच रहे हैं कि पीआई के अंदर आएगा, Lower time frame पे CHOCH देखोगे तो बीस पच्चीस पिप दूर ट्रेड मिलेगी। पीआई यहाँ पे, order block यहाँ पे, आपको इतनी दूर ट्रेड मिलेगी, और हो सकता है यहाँ पे मिले बीस पच्चीस पिप दूर ट्रेड मिले, तो ये हो सकता है। इसलिए अपन यहाँ पे यूज करेंगे Reactionary Block का। क्या है Reactionary Block, इसको समझते हैं। देखो, जब मार्केट पीआई के अंदर आता है तो आपको Lower time frame पे जाना है Confirmation के लिए। अब Confirmation क्या देखनी है, मैं आपको यहाँ पे ड्रॉ करके समझाता हूँ। पहले मैं स्ट्रक्चर ड्रॉ कर लेता हूँ, फिर मैं आपसे मिलता हूँ।
ओके, तो यहाँ पे मैंने स्ट्रक्चर ड्रॉ किया है। ये टू ओस का स्ट्रक्चर है जो बाहर का आप देख रहे हो, ये जो पीआई वगैरह देख रहे हो ये हायर टाइम फ्रेम है। और ये जो अंदर मैंने कैंडलस्टिक बनाई है ये थ्री मिनट मान लो, थ्री मिनट करेंसी पे है तब भी थ्री मिनट पे जाना है, गोल्ड है तब भी थ्री मिनट पे आपको Confirmation देखनी है, मतलब रिजेक्शनल ब्लॉक आपको देखना है। किस तरह देखना है, जब ये पीआई को टेस्ट करता है, हायर टाइम फ्रेम की जो पीआई है उसके अंदर मार्केट आता है, आने के बाद में आपको वेट करना है। क्या वेट करना है, मार्केट बाइंग की तरफ एक कैंडल बनाए। जैसे यहाँ पे मैंने एक रेड कैंडल बनाई है, अब इस पीआई को इसने टेस्ट किया, टेस्ट करने के बाद में यहाँ से एक ग्रीन कैंडल बनाए इस तरीके से। जैसे एक ग्रीन कैंडल बनती है, अगर किसी भी कैंडल के अंदर आपको इंबैलेंस मिल जाता है ग्रीन कैंडल में, क्योंकि अपन तो बाय कर रहे हैं, तो बाय कैंडल के अंदर किसी भी कैंडल के अंदर आपको इंबैलेंस मिल जाता है। इंबैलेंस मतलब फेयर वैल्यू गैप, एफवीजी, जिसको एफवीजी भी बोलते हैं। इस कैंडल के अंदर क्या है, एफवीजी है। अगर आपको एफवीजी के बारे में नहीं पता है तो इसके ऊपर भी मैंने डिटेल में वीडियो बना रखी है, तो वो भी आप देख लेना बाद में। अब यहाँ पे एफवीजी फेयर वैल्यू गैप है। अब अगर अपन बात करें ना सर, तो यहाँ पे कोई भी CHOCH वगैरह नहीं हुआ है, बट जो रिजेक्शन मिला है और इसके अंदर इंबैलेंस है, तो ये जो लास्ट अपोजिट कैंडल है सर, ये है अपना रिजेक्शनली ब्लॉक, मतलब यहां से मार्केट रिजेक्शन ले गया है और ये जो इंबैलेंस है इसके अंदर क्या हुआ है, कंफर्म हुआ कि बायर्स यहाँ पे इंटर हो चुके हैं। अब आप ट्रेड कहाँ पे करोगे, एंट्री कहाँ पे करोगे, ये मेन है। देखो एंट्री के लिए आप ये जो रिजेक्शनली ब्लॉक है इसको आरबी भी बोल सकते हो, आरबी, ठीक है, रिजेक्शनली ब्लॉक। अब ये जो ब्लॉक है इसके अंदर भी ट्रेड कर सकते हो, बट ज्यादातर क्या होता है कि मार्केट जो होता है ना, ये एफवीजी फेयर वैल्यू गैप को टेस्ट करके चला जाता है। तो आप ट्रेड कहाँ पे करोगे, आप अपनी ट्रेड, अब जो भी आपकी रिस्क है, जैसे आपको 0.10 बाय करना है, जैसे आपको 0.10 बाय करना है तो 0.05 इस इम्बैलेंस, ये जो आपका फेयर वैल्यू गैप है इस पे एंटर कर जाओ, और 0.05 फिर आप ये रिजेक्शनली ब्लॉक पे एंटर कर दो। समझ रहे हो इस चीज को, मतलब अपनी रिस्क को डिवाइड कर दो। जहां पे आपको लग रहा है कि मार्केट इसको ब्रेक कर सकता है वहां पे छोटी सी ट्रेड एंटर कर दो, और जहां पे आपको कॉन्फिडेंस है वहां पे जितनी आपको लोट लेनी थी टोटल, जितनी भी लोट लेनी थी, ठीक है। ऐसा भी नहीं कि आप पूरे अकाउंट को लगा दो, नहीं, जैसे 0.02 पर लगाया, फिर 0.02 आपको 0.4 बाय करना था तो 0.22 की दो ट्रेड आपने ओपन कर दी। इस तरीके से आपको चलना है। अब ट्रेड कहाँ पे करना है, फेयर वैल्यू गैप, एक तो फेयर वैल्यू गैप के टेस्ट के ऊपर और दूसरा अपना रिजेक्शनली ब्लॉक के ऊपर। समझ गए, वापस समझाता हूँ क्या है, बाकी मैं आपको एग्जांपल भी अभी बताऊंगा। देखो जब मार्केट हायर टाइम फ्रेम के पीआई के अंदर आया, आने के बाद में मार्केट एक रिजेक्शन लेगा, अपसाइड की तरफ एक कैंडल बनेगी, बड़ी कैंडल, उसके अंदर इंबैलेंस होना चाहिए। जब तक इंबैलेंस नहीं होगा तब तक रिजेक्शनली ब्लॉक नहीं बनेगा। तो यहाँ पे क्या है, मार्केट ने इस तरीके से कैंडल बनाई, बीच का जो एरिया है इसके अंदर इंबैलेंस है, तो नीचे की जो लास्ट अपोजिट कैंडल है, ये जो रेड कैंडल है, ये है अपना रिजेक्शनली ब्लॉक। अगर मार्केट पुल बैक लेके ब्रेक करता है, मान लो इस तरीके से मार्केट नीचे आता, पुल बैक लेके ब्रेक करता है, तो यहाँ पे क्या बनेगा, ये order block बनेगा, क्योंकि मार्केट ने CHOCH किया है, यहाँ पे कोई CHOCH वगैरह नहीं है। अगर आप देखोगे तो यहाँ पे कोई भी CHOCH नहीं, बस सिर्फ बीच दोनों कैंडल के बीच में इंबैलेंस है और डायरेक्ट अपन कैंडल को ड्रॉ करके ट्रेड कर रहे हैं। समझ गए ये चीज, तो ये है रिजेक्शनली ब्लॉक। ओके, समझ गए। तो अभी अपन चलते हैं चार्ट पर और कुछ एग्जाम्पल वगैरह देखते हैं। तो चलिए चलते हैं चार्ट पर। ओके, तो अभी आ गए अपन चार्ट के ऊपर। ये जो चार्ट है ये गोल्ड का टू ओस का चार्ट है। अगर आपको बैक टेस्ट करना है तो ये जो नीचे डेट दिख रही है यहाँ पे आके आप बैक टेस्ट वगैरह भी कर सकते हो, और बैक टेस्ट करना चाहिए जिससे आपको और अच्छी तरीके से सारी चीज़ें क्लियर हो जाए। अगर कोई दिक्कत आती है तो आप कमेंट कर देना। देखो यहाँ पे रिसेंट मार्केट है, ज़्यादा अपन पीछे भी नहीं जाएंगे, जो भी मार्केट अभी चल रहा है उसी पे ही देखेंगे। तो यहाँ तो मार्केट क्लोज है क्योंकि आज सैटरडे, तो थोड़ा सा ये जो पीछे चल रहा है यहीं पे अपन बैक टेस्ट वगैरह कर लेते हैं। तो थोड़ा सा चार्ट को अपन पीछे कर देते हैं।
देखो यहाँ से अपन स्टार्ट करते हैं, ये हाई राई पॉइंट है, हाई राई, हाई का लो ब्रेक, हाई राई बना नहीं है, ब्रेक नहीं हुआ यहाँ पे, वेट करते ब्रेक होने का, ये हो गया ब्रेक, बीओस हो गया। क्या हो गया सर, ये आपका बीओस हो गया। अब बीओस होने के बाद में आप लास्ट अपोजिट कैंडल ड्रॉ करोगे, उसको क्या बोलते हैं, पीओआई बोलो या order block बोलो। पीओआई का मतलब होता है पॉइंट ऑफ इंटरेस्ट, ओबी का मतलब होता है order block, दोनों में से कोई भी नाम आप बोल सकते हैं, दोनों का मतलब एक ही होता है। अब अपन वेट करेंगे, अब वेट करेंगे, क्या वेट करेंगे, जब इस पीआई को टेस्ट करेगा तब अपन जाएंगे Lower time frame पे। जैसे इस पीआई ने इसको टेस्ट किया तो अपन चले गए सर थ्री मिनट पे। अब जब अपन थ्री मिनट पे आएंगे सर तो थ्री मिनट पे भी थोड़ा सा मैं इसको पीछे कर देता हूँ, ये यहाँ पे पीआई के अंदर इंटर हो गया। देखो यहाँ पे पीआई के अंदर मार्केट इंटर हो गया। अब अपन वेट करेंगे कि मार्केट यहाँ से रिजेक्शन ले और अपसाइड की तरफ कोई इंबैलेंस बने, ग्रीन कैंडल का इंबैलेंस बने। समझ गए इतनी चीज? देखते हैं, देखो वेट करते हैं, अभी रेड रेड कैंडल बनी, ग्रीन कैंडल बनी। अब ये जो ग्रीन कैंडल बनी है सर, इसके अंदर कोई इंबैलेंस है नहीं है, क्योंकि यहाँ पे क्या है, पहली जो रेड कैंडल है, ये जो रेड कैंडल है, मैं इसको मार्क कर देता हूँ। देखो पहली रेड कैंडल और तीसरी रेड कैंडल आपस में टच हो चुकी है, मतलब इनकी वीक आपस में टच हो चुकी है, मतलब यहाँ पे कोई भी इंबैलेंस नहीं है। तो इसको अपन वेट करेंगे अपसाइड की तरफ कोई इंबैलेंस क्रिएट हो, वेट करते हैं, मार्केट नीचे गया। अगर अपन इस कैंडल के ऊपर बाय कर लेते क्या होता, स्टॉप लॉस अपना हिट हो जाता। अपन वेट करेंगे, क्या वेट करेंगे, अपसाइड की तरफ किसी कैंडल के अंदर इंबैलेंस बने, ग्रीन कैंडल में। अब ये ग्रीन कैंडल बनी, अब, अब इसके अंदर इंबैलेंस है या नहीं है, वेट करेंगे, जब तक तीसरी कैंडल ओपन नहीं होगी तब तक पता नहीं चलेगा। तीन कैंडल से मिलके एफवीजी या इंबैलेंस बनता है। देखते हैं, ओके दूसरी कैंडल, दूसरी कैंडल टच कर गई, मतलब इंबैलेंस नहीं है। वेट करते हैं, वेट करते हैं, इसकी किसी भी कैंडल में इंबैलेंस नहीं है, सारी कैंडल जो है वो इंबैलेंस को फुलफिल कर रही, करती हुई चल रही है। अब इस कैंडल के अंदर इंबैलेंस है, देखते हैं, देखो इसको थोड़ा जूम कर लेते हैं। अब अगर आप देखोगे तो सर छोटा सा इंबैलेंस आपको दिख रहा होगा, दिख रहा है, ये रहा F V G fair value gap, इसको मैं येलो कर देता हूँ, आपको और अच्छी तरीके से शायद दिखेगा। देखो ये जो येलो बॉक्स देख रहे हो पहली कैंडल, आप बैक टेस्ट कर लो, थ्री मिनट का टाइम फ्रेम है, यहाँ पे आके आप देख लेना, ये आपका इंबैलेंस है। अब ये जो इंबैलेंस बना है सर, इसके नीचे का जो लास्ट अपोजिट कैंडल है ये तो अपनी बनेगी क्या सर, आरबी, ये क्या है, रिजेक्शनली ब्लॉक, इसको नाम देते हैं अपन आरबी, ये अपना रिजेक्शनली ब्लॉक है और ऊपर जो है वो एफवीजी फेयर वैल्यू गैप है। अब जब मार्केट इसको टेस्ट करेगा, नेक्स्ट कैंडल, कोई भी कैंडल इस लाइन को टेस्ट करेगी तो अपन यहाँ पे क्या कर लेंगे, अपन एक बाय कर लेंगे। देखते हैं, देखो नेक्स्ट कैंडल यहीं पे ओपन हुई, गैप अप ओपन हुआ, गैप ओपन हुआ, सॉरी नहीं गैप ओपन नहीं हुआ, यहाँ पे मार्केट ओपन हुआ और यहीं से बाइंग गया, तो अपन यहीं पे ही बाय कर लेंगे। नेक्स्ट कैंडल यहीं पे ओपन हुई, अब अपन स्टॉप लॉस को इसके नीचे करेंगे, आरबी के नीचे, रिजेक्शनली ब्लॉक के नीचे अपन स्टॉप लॉस कर देंगे। अगर मार्केट इसको टच करेगा तो अपन यहाँ पे सेकंड ट्रेड यहाँ पे इंटर कर देंगे। ओके, दो ट्रेड अपन यहाँ पे इंटर करेंगे, एक ट्रेड तो अपनी इंटर हो चुकी है यहाँ पे, जो कि अभी थोड़ा बहुत प्रॉफिट में चल रही है, और सेकंड ट्रेड अपनी पेंडिंग पड़ी हुई है। देखते हैं क्या होता है। इसका टीपी कर दो, जैसे इसका टीपी है दस पिप का, गोल्ड के अंदर एक डॉलर मतलब दस पिप, दो डॉलर मतलब बीस पिप, तो यहाँ पे एक डॉलर बता रहा है नीचे की तरफ, मतलब दस पिप का स्टॉप लॉस है, और टीपी अपन कर देते हैं बीस पिप, वन रेशियो टू। अब देखते हैं, ओके टीपी हिट हो गया। कहां से गया मार्केट, रिजेक्शन ब्लॉक में आया नहीं आया, मार्केट कहां चला गया, एफवीजी फेयर वैल्यू गैप को टच करते ही चला गया, फिल फुलफिल भी नहीं किया है, सिर्फ टच करके चला गया। ज्यादातर जो इंबैलेंस होते हैं ना सर, वो टच होने पे ही मूव कर जाते हैं, इंबैलेंस कभी भी पूरी तरीके से फुलफिल नहीं होते, टेस्ट होने पे ही मार्केट जो होता है वो मूव कर जाता है।
अब और वेट करते हैं, अगर ये नीचे आएगा तो फिर ट्रेड का सोचेंगे। देखो कभी भी मार्केट जो है, जैसे यहाँ से मार्केट कितने पिप चला गया, तीस पिप, तीस पिप चला गया, फिर ये रिजेक्शन ब्लॉक में आया है, ट्रेड मत करो क्योंकि आपको यहाँ पे ट्रेड में प्रॉफिट मिल चुका है, क्यों रिस्क ले रहे हो बाद में। अगर यहाँ पे आप बाय करते हो देखते हैं क्या होता है, इसका भी स्टॉप लॉस कर देते हैं दस पिप का, इसको स्टॉप लॉस दस पिप का कर देते हो और दस पिप का बीस पिप का टीपी कर देते, देखते हैं मिल गया। अब यहाँ पे क्या हुआ, थोड़ा सा रह गया मार्केट, अपने जो रिजेक्शनल ब्लॉकेज थे कितने पिप रह गया देख लेते हैं। यहाँ से अगर मैं यहाँ तक देखता हूँ तो ये कुछ, तो यहाँ पे अगर अपन देखें तो कुछ सेंट से मार्केट रह गया और मूव कर गया। ओके, तो कोई बात नहीं, इतना ऊपर नीचे चलता है, कोई बात नहीं। ये ट्रेड अगर अपनी इंटर नहीं हुई है तो अपन एक ट्रेड के अंदर यहाँ पे प्रॉफिट अपना हो चुका है, तो अपन यहाँ पे एग्जिट कर जाएंगे। तो ये अपन ने जो ट्रेड करी वो कहाँ पे ट्रेड करी है, अपन ने ट्रेड करी है फेयर वैल्यू गैप में, बट ये जो आरबी है ये भी स्ट्रॉन्ग एरिया है, ऐसा नहीं कि ये वीक एरिया है, ये भी स्ट्रॉन्ग एरिया है। तो I hope आपको ये चीज़ समझ में आई होगी। अगर आप चोच का वेट करते तो चोच का अगर आप वेट करते तो चोच आपको यहाँ पे मिलता, क्योंकि लास्ट जो पुल बैक है वो यहाँ पे, ये कोई पुल बैक नहीं है। पुल बैक के ऊपर भी मेरी दो वीडियो अपलोड है। मैं इसको अगर यहाँ पे अगर मैं देखूँ तो इसको चोच नहीं मानूंगा मैं। क्यों चोच नहीं मानूंगा, क्योंकि यहाँ पे कोई क्लियर पुल बैक नहीं है। पुल बैक कहाँ पे, ये मार्केट ने पुल बैक लेके ब्रेक करा तो ये पुल बैक है, तो इसको रिसेंट आई तो आपको ये ब्रेक होने का वेट करना पड़ेगा। आपको ट्रेड यहाँ पे मिलती, जब आप यहाँ पे बाय करते स्टॉप लॉस हिट। क्यों हिट हुआ, क्योंकि आपकी जो ट्रेड थी वो नीचे ही बन रही थी, रिजेक्शनली ब्लॉक के अंदर ट्रेड बन रही थी, आपने नहीं किया, और बाद में अगर आप ट्रेड करोगे order block के अंदर तो वो फेल्ड होगा। जो भी लोग यूट्यूब पर हैं, आप एक चीज सोचो कि जो चीजें यूट्यूब पर चल रही है वो कहीं ना कहीं ट्रैप होंगी। ओके, ऐसा नहीं कि मेरी जो चीज़ें सारी चीज़ें ट्रैप होंगी, नहीं। अगर आप उसको अपनी तरीके से यूज़ करते हो, चीज़ों को फॉलो करते हो कंटिन्यू, तो आप प्रॉफिटेबल बन जाओगे। ऐसा नहीं कि एक दो बार दो बार लॉस हुआ और आप इसको छोड़ दिया, नहीं। देखो यूट्यूब वाली जो चीज़ें हैं उसमें क्या होता है ना, जो आपके जो मार्केट मेकर है वो भी इंसान है, आम इंसान ही है, तो वो भी चीज़ों को देखते हैं कि किस तरह से लोग जो है वो ट्रेड कर रहे हैं। जैसे स्मार्ट मनी है तो उनको भी पता है कि smart money concept के बेस पर ट्रेड कर रहे हैं, तो आपको कुछ हट के करना पड़ेगा, समझ रहे हो इस चीज़ को। तो ये चीज़ है। अभी आपको मैंने रिजेक्शन ब्लॉक बताया, ये बहुत कम लोगों को पता है। अगर आप इसमें ट्रेड करते, देखो इसको टच करते मार्केट चला गया, अभी आपको मैंने बताया कि फेयर वैल्यू गैप में ट्रेड करना है, अगर आप यहाँ पे ट्रेड करते आपका प्रॉफिट हो जाता है। वैसे अगर आप चोच वगैरह देखते क्या होता, लॉस होता। ओके, तो ये सारी जो चीज़ें मैं आपको पढ़ा रहा हूँ ये एकदम बेसिक है, बाकी आपको एडवांस की तरह लगेंगे, आप उसको देख लेना, पूरी वीडियोस को मेरी देखो, आपको सारी एडवांस की तरह दिखेगी। अगर आप smart money concept के बारे में और सीखना चाहते हो तो मेरे मेंटरशिप प्रोग्राम को ज्वाइन कर सकते हो, कोई फोर्स नहीं कर रहा हूँ, अगर आपको सीखना है तभी की बात कर रहा हूँ। अगर आप सीखना चाहते हैं तो जो आपको स्क्रीन पर नंबर शो हो रहे हैं इस पर कॉल कर सकते हो, मैसेज कर सकते हो, या डायरेक्ट आप मुझसे बात भी कर सकते हो। स्टार्ट करते हैं, वापस वीडियो को कंटिन्यू करते हैं, एक और एग्जांपल देख लेते हैं तो आपको और अच्छी तरीके से सारी चीजें क्लियर हो जाएंगी। चलिए कोई और एग्जांपल देख लेते हैं, गोल्ड का ही चार्ट है तो एक और एग्जांपल अपन यहाँ पे देख लेते हैं। तो थोड़ा सा बारी प्ले मोड का यूज करके और थोड़ा यहाँ से इसको यहाँ पे कर देते हैं। चलिए अब ये देखो, ये आपका स्ट्रक्चर ब्रेक है। क्या हो गया सर, यहाँ पे स्ट्रक्चर आपका ब्रेक हुआ, बीओस हो गया, और बीओस होने के बाद में ये इसकी पीओई बनी या order block बना, इसको अपन नाम दे देते हैं POI, point of interest. Higher time frame पे पीओई बोलते हैं, Lower time frame पे order block बोलते हैं, बाकी दोनों का कोई फर्क नहीं है, दोनों एक ही है। ओके, अब चलते हैं Lower time frame पे। जब ये इसको टेस्ट करने के लिए आएगा तो अपन Lower time frame पे चलेंगे। अब इसको टेस्ट कर चुका है मार्केट जो है वो कैंडल जो है वो टेस्ट कर चुकी है। अगर आप इसको ध्यान से देखोगे, ध्यान से देखो, क्या दिख रहा है आपको? दिख रहा होगा कि ये जो रेड कैंडल है इसने इसको ब्रेक किया, फर्स्ट रेड कैंडल ये वाली, इस रेड कैंडल ने इसको ब्रेक किया और सेकंड कैंडल उसको टेस्ट कर चुकी है। दिख रहा है आपको? अब चलते हैं थ्री मिनट पे। देखो थ्री मिनट पे क्या कर रहा है, थ्री मिनट पे क्या शो हो रहा है, थ्री मिनट पे यहाँ पे मार्केट आया। ओके, तो अपन यहाँ पे वेट करेंगे, इस पीआई को टेस्ट करें और कोई इंबैलेंस क्रिएट हो, देखते हैं। ओके ओके मार्केट आया, पीआई को टेस्ट किया, टच करने के बाद में डाउन साइड की तरफ कोई इंबैलेंस बनना चाहिए, तो अभी इंबैलेंस बना है नहीं बना। यहाँ पे देखो पहली रेड, दूसरी रेड और तीसरी ग्रीन कैंडल टच हो गई आपस में। यहाँ पे देखो टच हो गई ये कैंडल, मतलब यहाँ पे कोई इंबैलेंस नहीं है। वेट करते हैं। ओके, अभी भी कोई इंबैलेंस नहीं है। ओके, अब यहाँ पे इंबैलेंस सर अगर आप देखोगे तो ये रहा इंबैलेंस, दिख रहा है, ये इंबैलेंस एरिया। यहाँ पे अगर टेस्ट होता है तो अपन यहाँ पे सेल करेंगे और इसके ऊपर की जो लास्ट अपोजिट कैंडल है, जैसे ग्रीन कैंडल है, ये है रिजेक्शनली ब्लॉक, तो इसको अपन नाम दे देते हैं आरबी, इसको दे देते हैं अपन नाम एफवीजी, ये अपना है एफवीजी फेयर वैल्यू गैप। ओके, इसको टॉप पे ले आते हैं। चलिए अब ये है अपना एफवीजी, तो थोड़ा सा बॉटम राइट, चले ये अपना एफवीजी और ऊपर अपना आरबी रिजेक्शनली ब्लॉक। अब वेट करते हैं टच होने का, यहाँ पे देखते हैं क्या होता है। ओके, मार्केट निकल गया सर, मार्केट रिजेक्शनल ब्लॉक तक भी नहीं आया, अपन वेट करेंगे। अगर मार्केट यहाँ से अगर अपन देखें कितने भी मूव कर गया, साठ पे मूव कर गया, तो ट्रेड थोड़ी रिस्की हो सकती, कर सकते हो, एरिया स्ट्रॉन्ग है बट क्या है थोड़ी वीक हो गई है क्योंकि मार्केट निकल चुका है। जिन लोगों ने यहाँ पे सेलिंग करा उनका प्रॉफिट बुक हो चुका। अगर मार्केट यहाँ पे आएगा थोड़ा बहुत मैनिपुलेट होगा, मतलब थोड़ी बहुत आपको स्पाइक वगैरह देखने को मिलेगी, बट अगर आपका एसएल सेफ रहेगा तो आप यहाँ पे प्रॉफिट निकाल जाओगे। जैसे यहाँ पे अपन ने एक सेलिंग लगा दी, चलो मान लो अपन ने पेंडिंग ऑर्डर लगा दिया, अपन क्या करेंगे सर, यहाँ पे भी इंबैलेंस है, अगर आप देखोगे तो ये रहा, ये इंबैलेंस है, तो अपन स्टॉप लॉस को थोड़ा सा इसके ऊपर लगाते हैं, अट्ठाईस पिप का स्टॉप लॉस है और अपन टीपी भी वन रेशियो वन या तीस पिप का कर देते हैं। चलो देखते हैं, एक तो फेयर वैल्यू गैप के अंदर, एक आरबी के अंदर ट्रेड ले लो, दो ट्रेड आपने इंटर कर दी। चलो ओके, मार्केट आया यहाँ पे, ट्रेड इंटर हो गई। अब देखो मार्केट आया, आने के बाद में मैंने क्या बोला था आपको स्पाइक वगैरह देखने को मिलेगी। ये स्पाइक क्यों मिली? क्योंकि यहाँ पे जिन लोगों ने सेल किया था उनको प्रॉफिट हो गया, और जब मार्केट यहाँ पे आएगा तो थोड़ा बहुत आपको रिजेक्शन देखने को मिलेगा, जैसे कुछ, कुछ इस तरह की, क्योंकि मार्केट मेकर को नीचे जाने के लिए लिक्विडिटी की जरूरत होगी, तो फायदा मतलब मार्केट मेकर को जब फायदा होगा तभी मार्केट मूव करेगा। तो ये यहाँ पे क्या करेंगे, स्पाइक वगैरह मार्केट बाहर करेंगे रिटेल ट्रेडर को और फिर मार्केट मूव करेगा। क्योंकि कुछ लोग क्या करते हैं, जैसे ये order block बना के यहाँ पे क्या करते हैं, इस तरह चोच बना के order block बना के भी सेल करते हैं, तो उनको भी बाहर करना पड़ेगा। तो आपका जो स्टॉप लॉस है वो मैटर करता है कि आपका स्टॉप लॉस कहाँ पे। अगर आपका स्टॉप लॉस सेफ है, बड़ा लगाने से कोई मतलब नहीं है, साठ पिप सत्तर पिप बड़ा स्टॉप लॉस लगाने से कोई मतलब नहीं है, बस एरिया देखो प्रीवियस डाटा में, उस एरिया के हिसाब से स्टॉप लॉस को लगा दो। यहाँ पे मैंने सिर्फ सत्ताईस पिप का स्टॉप लॉस, अट्ठाईस पिप का और पच्चीस पिप का मान लो, पच्चीस पिप का स्टॉप लॉस लगाया और पच्चीस पिप का टीपी ले लो इंटरडे के हिसाब से, ठीक है, मिल गया टीपी, बाहर हो गए। तो ये जो अपन ने ट्रेड करी सर, यहाँ पे क्या हुआ है, अपन ने जो ट्रेड करी है वो है एक तो एफवीजी फेयर वैल्यू गैप में, दूसरी है अपनी आरबी के अंदर, रिस्क को अपन ने डिवाइड कर दिया। तो I hope आपको ये चीज़ समझ में आई होगी क्या है रिजेक्शन ब्लॉक। जब मार्केट पीओई के अंदर आता है और डाउनसाइड की तरफ, जैसे डाउनसाइड की तरफ स्ट्रक्चर है तो डाउनसाइड की तरफ कोई किसी कैंडल के अंदर इंबैलेंस मिलता है तो उस इंबैलेंस के अंदर और लास्ट अपोजिट कैंडल इंबैलेंस जब बन जाता है, जैसे यहाँ पे इंबैलेंस बन गया उसके बाद में ये कैंडल बनी तो ये तो अपना रिजेक्शन ब्लॉक है और नीचे की तरफ जो इंबैलेंस है उसके अंदर अपन एक ट्रेड को इंटर कर देंगे और दूसरी ट्रेड रिजेक्शन ब्लॉक के अंदर इंटर कर देंगे। I hope आपको ये चीज़ समझ में आ गई होगी। तो मेरा जो प्रीवियस जो अकाउंट था, जो फंडेड अकाउंट था, आपको लग रहा होगा कि मैंने अकाउंट को ब्लॉक कर दिया, इसके बाद में सर कुछ बता नहीं रहे, वीडियोस नहीं आ रही है, आप ये भी सोच रहे होगे, तो मैं आपको अकाउंट बता देता हूँ, ठीक है। देखो मेरा अकाउंट जो है अभी भी प्रॉफिट के अंदर ही है। देखो ये रहा मेरा अकाउंट, देखो यहाँ पे दिख रहा होगा आपको सोलह सौ, सोलह सौ डॉलर अभी भी इसके अंदर प्रॉफिट है, रियल टू वही अकाउंट है। अगर आप देखना चाहो तो यहाँ पे हिस्ट्री वगैरह, चलो एक मिनट मैं आपको ओपन करके बताता हूँ। ओके, तो अभी मैं यहाँ पे क्रोम में आ गया हूँ। तो यहाँ पे अगर आप देखोगे तो ये मेरा पूरा अकाउंट है, ठीक है, और ट्रेड हिस्ट्री है। अगर आप देखोगे तो ये मेरा डेली रिपोर्ट्स है, ठीक है। ये सारा मैंने ट्रेड नहीं किया था उस दिन क्योंकि मेरा जो प्रॉफिट है वो मुझे नहीं मिला था। ये आप जीरो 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 देख रहे हो, ये मेरी उस दिन ट्रेड नहीं हुई थी। पच्चीस, छब्बीस, सत्ताईस, अट्ठाईस, उनतीस, तीस, इन दिनों में मैंने ट्रेड नहीं किया था, तो ये जीरो जीरो बता रहा है, ठीक है। कल के दिन मैंने एक ट्रेड किया था जो कि एक छोटा सा लॉस हुआ उसके अंदर, यूरो यूएसडी के अंदर, क्योंकि न्यूज़ आ गई थी तो न्यूज़ के कारण चला गया था, कोई बात नहीं। अब मैं आपको यहाँ पे प्रॉफिट शेयर पे आज ले जाता हूँ। प्रॉफिट शेयर पे नहीं, चलो प्रॉफिट शेयर। अब देखो मैंने एक तो मैंने वीडियो लिया था अट्ठाईस दिसंबर को, जो कि मेरी वीडियो से प्रीवियस वीडियोस, उसको भी आप देख लेना। उसके अंदर मेरा वीडियो कैंसिल कर दिया था। फिर मैंने वीडियो लिया था कुछ बाईस सौ डॉलर का, उसके अंदर फिर उन्होंने मना कर दिया, मेरी रिक्वेस्ट को डिलीट कर दिया, डिनाई कर दिया। तो दो बार मैंने वीडियो लिया और दोनों बार इन्होंने कैंसिल कर दिया है। तो ये एक तरीके से स्कैमर है। कौन सा प्लेटफॉर्म है? इन्फिनिटी फॉरेक्स फंड। ये आप कभी भी परचेस मत करना, ये बहुत बड़े स्कैमर है। मेरा दो बार वीडियो लेना रोक लिया है। पहला जो वीडियो था वो शायद समथिंग सत्ताईस सौ डॉलर या नहीं, सत्ताईस सौ भी नहीं, तीन हज़ार ऊपर का था, मुझे याद भी नहीं है, आप देख लेना वीडियोस के अंदर मैंने बताया है। तो और अभी का जो वीडियो था वो भी कुछ बाईस सौ डॉलर का था, वो भी इन्होंने कैंसिल कर दिया है। चले कोई बात नहीं, होता रहता है। तो आज की वीडियो इतनी, मेरा अकाउंट ब्लो नहीं हुआ है, बस मैं आपको ये बता रहा था। बाकी मेरा अकाउंट अभी भी रनिंग में है। अगर मैं इससे वीडियो लूंगा और मैं इससे वीडियो लेके रहूंगा, अभी ये बोल रहे थे कि आपका ट्रेडिंग डेज कंप्लीट नहीं हुए, ये वगैरह वगैरह बोल रहे थे, बट मैं इनसे वीडियो लेके रहूंगा और जब भी लूंगा मैं इसके ऊपर वीडियो बनाऊंगा, ठीक है। तो है तो ये स्कैमर, बट देखते हैं कहाँ तक ये इनकी मनमानी करते हैं। तो आज की वीडियो में इतना ही, फिर मिलते हैं बहुत ही जल्दी नए टॉपिक के साथ में। Okay, thank you so much.